शुरुआत हो चुकी है विंटर की और इस सर्दी के मौसम में मन करता है गरम गरम सूप पीने का। तो आज की रेसिपी बहुत ही हेल्दी और बहुत ही आसान होने वाली है, जो कि आज हम बना रहे हैं healthy sweet cheese corn soup, जो कि बिल्कुल टेस्टी बनेगा, बहुत हेल्दी बनेगा और हमेशा की तरह रेसिपी बिल्कुल आसान। यदि आपको रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार सी और टेस्टी सी सूप की रेसिपी को बनाना। इस सूप को बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए दो कटोरी स्वीट कॉर्न या नॉर्मल कॉर्न भी आप ले सकते हैं या फिर नॉर्मल दो स्वीट कॉर्न साबुत ले सकते हैं। उसको, उसके दाने निकाल लीजिए या दाने निकले हुए हैं तो 200 ग्राम के करीब ये स्वीट कॉर्न के दाने हैं। कुछ मैंने लिए हैं धनिए की डंडी, यहाँ पर मैंने धनिए की लीफ को बिल्कुल यूज़ नहीं किया है और एक गाजर ली है जिसको बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया है। यहाँ पर जो हम धनिए की डंडी लेंगे, छः सात स्टिक लेंगे, लगभग दो चम्मच के करीब हमें बारीक कटे हुए धनिए की डंडी को चाहिए। यहाँ पर हम धनिए के जो पत्ते हैं बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हम पत्ते यूज़ करेंगे तो हमारा सूप काला हो जाएगा। तो सबसे पहले एक बाउल यानी कि 100 ग्राम हमने स्वीट कॉर्न को मिक्सी के जार में डालेंगे, उसमें डालेंगे एक कप पानी और इसको बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट हमने बिल्कुल फाइन करना है और यदि फाइन नहीं भी होगा तो हम इसको छान लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर जो कॉर्न थे उसका मैंने बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार कर ली है। हल्के से इसमें दाना है तो अब चाहे तो मिक्सी में एक बार दोबारा से चला दीजिए और यदि फाइन नहीं भी हो रहा तो हम अब इसको छानते हैं। इसको छानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यदि हम इसको छानेंगे नहीं तो जो कॉर्न के ऊपर के छिलके होते हैं ये उबलने के बाद टाइट हो जाते हैं और टाइट होने के बाद ये सूप के टेक्सचर को भी ख़राब कर देते हैं और पीने में भी सूप अच्छा नहीं लगता। तो इसलिए इसको जब पीसेंगे तो हम इसको छान लेंगे और जो बचे हुए छिलके थे उसको वापस से मिक्सी के जार में डालेंगे, आधी कटोरी पानी डालेंगे और एक बार इसको मिक्सी में फिर से घुमा लेंगे ताकि जितना भी कॉर्न के अंदर का जितना भी स्टार्च बाकी का बचा हुआ है छिलकों के अंदर भी, वो भी हम वापस इसको छान लें। और जो स्ट्रेनर के ऊपर जो छिलके रह गए हैं इसके ऊपर हम आधी कटोरी पानी और डालेंगे और बाकी का जितना भी बचा हुआ हमारा स्टार्च है वो हम सारा ही छान लेंगे और बाकी के छिलकों को हम इस तरह से फेंक देंगे। अब यहाँ पर हमारा ये जो जितने भी कॉर्न का जो पानी है ये हमारा तैयार हो चुका है। अब सीधा हम चलते हैं गैस की तरफ, तैयारी करते हैं सूप की। अब गैस पर रखेंगे कढ़ाई या फिर जो बर्तन जिसमें हमने सूप को बनाना है और इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच बटर का। बटर हमने अमूल बटर में ही बनाएंगे क्योंकि इसमें बना हुआ सूप बहुत टेस्टी बनता है। अभी यहाँ पर बटर मेल्ट नहीं हुआ और मैंने जो चॉप की हुई धनिया की स्टेम थी उसको हमने इसमें डाल दिया है। हल्का सा रोस्ट करेंगे, साथ ही मैंने इसमें डाल दी है बारीक कटी हुई गाजर।
एक्चुअली मैंने जो मक्खन था, हमने उसको मेल्ट होने का वेट नहीं किया। वो सिर्फ़ इसीलिए क्योंकि अगर हम बटर के मेल्ट होने का वेट करते तो जो बटर है ना, वो हमने इसमें ऑयल तो डाला नहीं तो बटर जो है बहुत जल्दी जल जाता है। तो हम इसको सब्जियों के साथ ही इसको मेल्ट भी होने देंगे और इतनी देर में हमारी जो वेजिटेबल्स हैं, वो भी भुन जाएँगी। साथ ही मैंने इसमें डाल दी है कॉर्न और उसके उसके साथ ही मैंने इसमें डाला है नमक। बस इनको आपस में दो से तीन मिनट तक चलाना है। भूनना नहीं है, सिर्फ़ हल्का सा इसका जो कच्चापन है ना, उसको हमने दूर करना है। सिर्फ़ एक से दो मिनट चलाएँगे और गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। अब इसमें डाल देंगे जो हमने कॉर्न को पीसने के बाद जो पानी था उसको। उस कॉर्न वाले पानी के साथ हम, क्योंकि हमने कॉर्न पीसने में एक कप पानी डाला था, उसके बाद मैंने दो कप पानी और यूज़ किया था। यानी कि मैंने यहाँ पर तीन कप पानी कॉर्न के पानी को बनाने के लिए किया था और तीन कप ही मैंने इसमें डाला है सादा पानी। टोटल मैंने यहाँ पर यूज़ किया है 200 ग्राम कॉर्न के अंदर छः कप पानी, यानी कि हमारे पाँच पर्सन के लिए ये सूप तैयार हो जाएगा। तो इसको तब तक हम बॉयल आने देंगे जब तक इसमें बढ़िया सा बॉयल नहीं आ जाता और जो हमारी ये जो इसमें कॉर्न हमने डाले हैं वो थोड़े से सॉफ्ट नहीं हो जाते। और यहाँ पर जो जैसे ही इसमें एक बॉयल आएगा तो आप देखेंगे कि सूप के ऊपर ना एक बहुत मोटी सी लेयर झाग की आ गई है। तो इस वाली झाग को हम एक अलग से लेडल लेंगे या चम्मच लेंगे और स्पून की हेल्प से जब हम इसमें दो से तीन बॉयल आ जाएँगे और ये जो इसकी जो ऊपर की झाग होगी, हम इसकी झाग को स्पून की हेल्प से हटा देंगे ताकि जो ये सूप है ना बिल्कुल क्लियर हो जाए। इसके अंदर कोई भी जो कॉर्न के छिलके हैं या कॉर्न का दाना है वो बिल्कुल ना रहे। इसके साथ ही साथ जो ये वेजिटेबल्स हैं, वेजिटेबल भी यहाँ पर कुक हो जाएँगी। हमने यहाँ पर गाजर या धनिया जो है बिल्कुल जो है सॉफ्ट नहीं होगा। कॉर्न के पकने तक ही हमने इन सभी सूप को पकाना है। लगभग सात से आठ आठ मिनट लगेंगे इस पूरे सूप को बॉयल होने में। सात से आठ मिनट के बाद देखेंगे जी कि ये सूप जो है ना पूरी तरह से गाढ़ा हो चुका है। अब इसके टेक्सचर को और भी बढ़िया बनाने के लिए यदि आपको ये सूप यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी सही लग रही है तो हम यहाँ पर इसमें डालेंगे सिर्फ़ आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर, वो भी पानी में घोलकर। और यदि आपको सूप पतला लग रहा है तो आप इसमें लगभग डालिए, यहाँ पर ही मैंने लिए दो छोटे चम्मच जो कॉर्नफ्लोर है उसको, और यहाँ पर मैंने लिया है पचास ग्राम पनीर, जिसको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया है। जो कॉर्नफ्लोर है इसके अंदर हम डालेंगे पानी, और नॉर्मल पानी है, बिल्कुल जो सादा पानी होता है नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला, उसको हम कॉर्न के अंदर मिक्स कर, कॉर्नफ्लोर के अंदर मिक्स करेंगे और इसको हमने सूप के अंदर बैचेज में डालना है। एकदम से हम सारा नहीं डाल देंगे क्योंकि कॉर्न की वजह से सूप पहले से ही गाढ़ा है, सिर्फ़ हमने उसको हल्का सा टेक्सचर को चेंज करना है। तो हम इसके अंदर पहले बिल्कुल एक से दो चम्मच के करीब इस कॉर्नफ्लोर वाले पानी को डालकर देखेंगे, यदि हमारा टेक्सचर सही हो जाएगा तो हम उस पानी को और नहीं डालेंगे।
यहाँ पर हमने जो सूप की कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी मीडियम रखनी है, ना तो सूप बिल्कुल पतला होना चाहिए और ना ही बिल्कुल गाढ़ा। तो मीडियम कंसिस्टेंसी होगी तो सूप पीने में भी अच्छा लगेगा। और इसके साथ साथ हम इसमें पनीर भी डालने वाले हैं, तो इसलिए इसका टेक्सचर बिल्कुल सही होना बहुत ज़रूरी है। अब इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच काली मिर्च पाउडर का, क्योंकि सूप के अंदर काली मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो इसमें काली मिर्च की ही हम यूज़ करेंगे, हम कोई भी दूसरी मिर्च इसमें यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि सूप में सिर्फ काली मिर्च का ही फ्लेवर बढ़िया आता है। इसके बाद इस काली मिर्च को पूरी तरह से मिक्स कर लेंगे और सूप में दो से तीन बॉयल आने देंगे। जब ये आपस में बिल्कुल मिक्स हो जाए, आपको लगे सूप की कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही हो गई है, एकदम परफेक्ट हो चुकी है, तो हम इसमें डाल देंगे जो हमने पनीर को काट के रखा था उसको। अब पनीर को इसमें डालने के बाद ना हमने इसको ज़्यादा बॉयल नहीं करना, बस इसी गर्म सूप के साथ ही हमने जब पनीर को मिक्स किया तो हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इस सूप को गर्मा गर्म सर्व करेंगे। हमारा चीज़ कॉर्न सूप बनकर तैयार है। तो आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ। यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है, मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं, इन्हें लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और यदि आप मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। तो मिलते हैं इसी तरह की टेस्टी और आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।